Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है Oogenesis. लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस होता है। आज हम बात करने वाले हैं Oogenesis के बारे में। ठीक है, आपको पता है जो Gametogenesis का प्रोसेस होता है वो दो टाइप का होता है। मेल के केस में हम उसको स्पर्मेटोजेनेसिस बोलते हैं और फीमेल के केस में हम उसको Oogenesis बोलते हैं। ठीक है, सो स्पर्मेटोजेनेसिस किस तरह से होता है आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से फीमेल्स के अंदर जो है गैमीट सेल्स की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, सो Oogenesis kya hota hai? Oogenesis is the process of development and production of female gamete is known as oogenesis. ठीक है, सो जो स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस होता है वो आपको पता है कि जब मेल इंडिविजुअल सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है, जब वो प्यूबर्टी में होता है, उस टाइम उसके अंदर जो है वो स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस स्टार्ट होता है। लेकिन फीमेल के केस में ऐसा नहीं होता। फीमेल्स में क्या होता है, जब वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, मतलब फीमेल जब अपने मदर की यूट्रस में होती है तो उस टाइम से ही उसके अंदर जो है Oogenesis का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। मतलब उस टाइम से ही उसके अंदर जो है गैमेट की फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, जब एक फीमेल की डेवलपमेंट हो रही होती है, मतलब वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, तो क्या होता है, बहुत सारे स्टेम सेल्स बनते हैं। आपको पता है कि एक जो फीटस होता है वो स्टेम सेल्स से ही बनता है। स्टेम सेल्स बनते हैं, वो कुछ स्टेम सेल्स जो है उसके हार्ट बनाते हैं, कुछ स्टेम सेल्स ब्रेन, इस तरह से अलग अलग पार्ट जो है बॉडी की वो डिवाइड होते हैं। इसी प्रकार कुछ इस तरह के स्टेम सेल्स होती हैं जो सेक्स गैमेट्स की फॉर्मेशन करते हैं। कुछ स्टेम सेल्स जो है वो क्या करते हैं, वो डिवाइड होते हैं और फीमेल गैमेट की फॉर्मेशन करते हैं। तो उन सेल्स को हम बोलते हैं प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स। सो जो ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स हैं, इनकी जो फॉर्मेशन होती है एम्ब्रियोनिक स्टेज में, तो ये मिलियंस में बनते हैं। मिलियंस में गैमेट मदर सेल्स की फॉर्मेशन होती है, मतलब millions of primordial germ cells की फॉर्मेशन होती है। अप्रोक्सीमेटली सेवन मिलियन सेल्स की फॉर्मेशन हो जाती है जो ट्वेंटी वीक्स की एम्ब्रियो होती है। तो आप इससे आइडिया लगा सकती हैं कि कितनी numbers of gametes mother cells की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, सो जो ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स होते हैं इसके अंदर माइटोसिस डिवीजन होती है और ये किसमें चेंज हो जाते हैं, ये ऊगोनियम में चेंज हो जाते हैं। सिंगल सेल्स को हम ऊगोनियम बोलते हैं, लेकिन प्लूरल को हम ऊगोनिया बोलते हैं। ठीक है, और हर एक के अंदर एक फीटल ओवरी होती है। ठीक है, अब क्या हुआ, जो प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स है इसके अंदर माइटोसिस हुआ और ये इससे क्या हुआ, दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई। जिस तरह मेल के केस में था स्पर्मेटोगोनियम, उसी प्रकार फीमेल के केस में जो स्टेम सेल्स के बाद जो सेल बनते हैं उनको हम बोलते हैं ऊगोनियम। ठीक है, अब ऊगोनियम की फॉर्मेशन हो गई। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद इसमें फिर से माइटोसिस डिवीजन होगी। ठीक है, हम पहले डायग्राम के थ्रू देखते हैं, बाद में आपको मैं थ्योरेटिकली समझाऊंगी। ठीक है, अब ये आप देख रहे हो, ये है प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स, ठीक है। प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स जो होते हैं ये एक टाइप के स्टेम सेल्स होते हैं। इनके अंदर वो एबिलिटी होती है कि ये सेक्स सेल्स की फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। सो ये प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स जो है इसके अंदर माइटोसिस होगी और उससे जो दो सेल्स बनेंगी, मतलब एक प्राइमोर्डियल जर्म सेल जो है वो दो ऊगोनियम बनाएगा, ठीक है। सो क्या होगा, बहुत सारे प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स है, इसके अंदर माइटोसिस डिवीजन होगी। इसमें हम सिंगल सेल को लेकर चलते हैं, ठीक है। सिंगल सेल डिवाइड करेगा माइटोसिस से और दो सेल्स की फॉर्मेशन करेगा। एक सेल को हम बाहर निकाल देते हैं और हम एक सिंगल सेल की बात करेंगे, ठीक है। उस सिंगल सेल को हम बोलते हैं ऊगोनियम और बहुत सारे जो सेल्स फॉर्म हुए उनको हम बोलेंगे ऊगोनिया, ठीक है। सो अब ये क्या होगा, जो ये ऊगोनियम है ये फिर से डिवाइड करेगा माइटोसिस के थ्रू, ठीक है। अब क्या होगा, जो ये ऊगोनियम है ये दो सेल्स की फॉर्मेशन करेगा। एक सेल हम फिर से बाहर निकाल देते हैं, हम सिंगल सेल की बात करेंगे। अब जो इसमें जो दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई उनको हम बोलेंगे प्राइमरी ऊसाइट्स, ठीक है। हम एक ऊसाइट को साइड रख देते हैं और एक ऊसाइट की बात करते हैं, ठीक है। अब जो ऊगोनियम है इसके अंदर जब माइटोसिस की डिवीजन हुई तो इससे दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई जिनको हम बोलेंगे प्राइमरी ऊसाइट्स, ठीक है। ये सारा जो प्रोसेस हो रहा है ये एम्ब्रियो में हो रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, जो ये प्राइमरी ऊसाइट है ये ग्रो करेगा साइज में और इसके अंदर फिर से डिवीजन होगी कौन सी, मियोसिस। आपको पता है जो मियोसिस डिवीजन होती है वो दो साइकिल में कंप्लीट होती है, मियोसिस वन एंड मियोसिस टू, ठीक है। अब जब ये प्राइमरी oocyte मियोसिस वन में एंटर करेगा तो ये पहली स्टेज में ही जाके जो है अरेस्ट हो जाएगा, मतलब प्रोफेज वन में ही जो प्राइमरी ऊसाइट है ये अरेस्ट हो जाएगा। इसके बाद इसकी डेवलपमेंट नहीं होगी क्योंकि इसके लिए कुछ हार्मोन्स की जरूरत पड़ती है, वो हार्मोन्स अभी इसके पास नहीं है, वो हार्मोन्स आगे का प्रोसेस जो होगा वो उसको ट्रिगर करेंगे, इसलिए उन हार्मोन्स की एब्सेंस में मियोसिस वन जो है वो कंप्लीट नहीं हो सकता। सो ये प्रोफेज वन में जाकर ही अरेस्ट हो जाता है, मतलब इसकी जो डेवलपमेंट है वो वहीं पे रुक जाती है। अब क्या होगा, अब जो वो फीमेल है, मतलब जो एक मदर के यूट्रस में जो फीमेल की डेवलपमेंट हो रही है, जब उसका बर्थ हो जाएगा और उसके बाद जब वो सेक्सुअली मैच्योर हो जाएगी, मतलब वो प्यूबर्टी को हिट करेगी, तो उस टाइम पे ये जो मियोसिस वन का जो प्रोसेस यहाँ पे स्टॉप हुआ है वो आगे फर्दर कंटिन्यू होगा, ठीक है। ये सारा जो मियोसिस वन का जो प्रोसेस था ये कहाँ पे स्टार्ट हो गया था, ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में स्टार्ट हो गया था, लेकिन ये प्रोफेज वन में आगे अरेस्ट हो गया, मतलब प्रोफेज से आगे ये नहीं हुआ और वहां पे ये स्टॉप हो गया, ठीक है। यहाँ तक का जो प्रोसेस है ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में था, ठीक है। अब क्या होगा, जब एक फीमेल बॉर्न हो जाएगी, मतलब उसका जब बर्थ हो जाएगा उसके बाद जब वो प्यूबर्टी को हिट करेगी, मतलब उससे पहले उसका बर्थ होगा, वो ग्रो करेगी, मतलब जब तक वो सेक्सुअली मैच्योर नहीं है उसके अंदर कोई भी डेवलपमेंट नहीं होगी, मतलब आगे का प्रोसेस नहीं होगा, वो वहीं पे अरेस्ट हो चुका है। लेकिन जब भी जैसे ही एक फीमेल प्यूबर्टी को हिट करेगी, मतलब वो सेक्सुअली मैच्योर होगी, तो क्या होगा, जो ये मियोसिस वन का जो प्रोसेस है प्रोफेज वन में जो स्टॉप हुआ था वो आगे कंटिन्यू होगा, ठीक है। इसके लिए कुछ हार्मोन्स की जरूरत होती है। अब वो हार्मोन्स जो है वो उसकी बॉडी में प्रेजेंट है, मतलब वो हार्मोन्स उसकी बॉडी में सिंथेसाइज हो गए हैं, तो अब जो ये मियोसिस वन का जो प्रोसेस है वो आगे कंटिन्यू होगा। सो अब जो ये प्राइमरी oocyte है ये डिवाइड करेगा मियोसिस के थ्रू, मतलब जो प्रोफेज वन है वहां पे ये अरेस्ट हो चुका था, लेकिन आगे का जो प्रोसेस है मियोसिस वन का वो कंटिन्यू होगा। अब ये प्राइमरी oocyte दो में डिवाइड कर गया। अब इसमें दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई, लेकिन ये जो दो सेल्स हैं ये अनइक्वल है, मतलब जो इनका साइज है एक बड़ा है और एक छोटा है। ऐसा क्यों है? क्योंकि एक सेल के अंदर जो है साइटोप्लाज्म का कंटेंट ज्यादा है और एक सेल के अंदर जो है वो साइटोप्लाज्म का कंटेंट बहुत कम है, ठीक है। इसलिए जो सेल जिसके अंदर साइटोप्लाज्म का कंटेंट बहुत कम है वो फंक्शनल नहीं होगा, उसको हम नाम देंगे polar body, first polar body. इसलिए इसको फर्स्ट पोलर बॉडी इसलिए कहा गया है क्योंकि ये फर्स्ट ऐसा सेल है बॉडी में जो नॉन फंक्शनल है, जिसका कोई काम नहीं है, ठीक है। और जो दूसरा सेल जो फॉर्म हो रहा है उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी oocyte. अब जो ये सेकेंडरी oocyte है और ये फर्स्ट पोलर बॉडी जो फॉर्म हुए हैं, इनका जो क्रोमोसोम नंबर है वो हाफ होगा। जो हमारे पास प्राइमरी oocyte था, यहाँ तक जो क्रोमोसोम का नंबर है वो डिप्लॉइड था, लेकिन मियोसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो क्रोमोसोम का नंबर है वो हाफ हो जाता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं रिडक्शनल डिवीजन। सो क्या होगा, अब जो ये दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई इसमें जो क्रोमोसोम का नंबर है वो हाफ हो गया। मैंने यहाँ पे एन से रिप्रेजेंट कर रखा है। अब जो ये एन है ये रिप्रेजेंट करता है कि ये वाला जो सेल है ये हैप्लॉइड है, मतलब इसके पास जो क्रोमोसोम नंबर है वो हाफ है as compare to mother cell. यहाँ पे जो प्राइमरी oocyte है वो मदर सेल की तरह है, इससे जो दो सेल्स की फॉर्मेशन हुई है वो है सेकेंडरी oocyte, ठीक है। अब जो ये सेकेंडरी oocyte है इसके अंदर जो है मियोसिस टू होगा, ठीक है। जैसे ही ये सेकेंडरी oocyte मियोसिस टू में एंटर करता है, ये उसमें मियोसिस टू में जो सेकंड स्टेज आती है, प्रोफेज के बाद आपको पता है मेटाफेज आती है। अब ये मेटाफेज में जाके अरेस्ट हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद जो है इसकी डेवलपमेंट नहीं होती, ये मेटाफेज में जाकर रुक जाती है, इसकी जो डेवलपमेंट होती है वो वहां पे बंद हो जाती है। अब क्या होगा, जो ये सेकेंडरी oocyte है ये ओवुलेशन के लिए रेडी है, मतलब ये जो सेकेंडरी oocyte है ये क्या करेगा, ये ओवुलेट हो जाएगा, मतलब इसमें जो प्रोसेस होएगा उसको हम बोलेंगे ओव्यूलेशन, ठीक है। ये ओव्यूलेट हो जाएगा मतलब ये बॉडी से बाहर रिलीज हो जाएगा मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू, ठीक है।
अब क्या होगा, जो ये सेकेंडरी oocyte है ये ओवरी से रिलीज कर दिया जाएगा और ये आ जाएगा फैलोपियन ट्यूब में। मतलब जो यूट्रस होता है उसमें क्या होता है, फैलोपियन ट्यूब्स होती है। फैलोपियन ट्यूब के साथ आगे होती है ओवरी। अब ओवरी से जब वो रिलीज कर दिया जाएगा वो फैलोपियन ट्यूब से बाहर आएगा मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू। अब जब वो ओवरी से फैलोपियन ट्यूब में एंटर कर चुका है तो वहां पे अगर तो उसको कोई स्पर्म मिल जाता है, मतलब उसको कोई स्पर्म सेल मिल जाता है तो वो फर्टिलाइज हो जाएगा, ठीक है। अगर वहां पे कोई स्पर्म सेल नहीं होगा तो वो मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू बॉडी से बाहर रिलीज हो जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, जो सेकेंडरी oocyte है मान लो वो फैलोपियन ट्यूब में एंटर हुआ, ठीक है, मतलब वो ओवरी से रिलीज हुआ और वो एंटर कर गया फैलोपियन ट्यूब में। वहां पे उसका सामना हुआ स्पर्म से, मतलब उसको स्पर्म के साथ उसकी इंटरेक्शन हुई और उस स्पर्म जैसे ही वो उसको टच करेगा वो सेल जो है आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर देगा। अब क्या होगा, जो ये सेकेंडरी oocyte है ये मियोसिस टू में एंटर करेगा और डिवाइड करेगा। आपको पता है जब मियोसिस टू में सेल डिवाइड करता है तो उसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो सेम रहता है, उसमें क्रोमोसोम नंबर हाफ नहीं होता, ठीक है। तो इसलिए जो ये सेकेंडरी oocyte है इसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो हैप्लॉइड है। इससे दो सेल्स की फॉर्मेशन होगी, ठीक है, एक पोलर बॉडी और दूसरा oocyte, ठीक है, मतलब oocyte हम बोल सकते हैं जिसको हम एग सेल बोल सकते हैं। इससे दो सेल्स की फॉर्मेशन होगी, एक तो जो है वो डीजेनरेट हो जाएगा, इसमें जो साइटोप्लाज्म का कंटेंट है वो बहुत कम है, और जो दूसरा सेल फॉर्म हुआ है उसमें साइटोप्लाज्म का कंटेंट इनफ है, मतलब वो फर्टिलाइज हो जाएगा जब स्पर्म उसके अंदर एंटर करेगा, ठीक है। इस प्रकार एक एग सेल की फॉर्मेशन होती है, मतलब एक ओवम जिसको हम बोलते हैं, फर्टिलाइज जो एग होता है उसको हम बोलते हैं ओवम। लेकिन जब मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो एग रिलीज होता है वो कंप्लीट मैच्योर एग नहीं होता, वो सिर्फ सेकेंडरी oocyte तक की फॉर्मेशन होती है, बाकी का जो प्रोसेस है ये स्पर्म के साथ कॉन्टेक्ट में आने के बाद होता है। बट मेंस्ट्रुअल साइकिल में ऐसा नहीं होता। मेंस्ट्रुअल साइकिल में ओनली सेकेंडरी oocyte जो है यहाँ तक का प्रोसेस होता है और इसके बाद जो है ओव्यूलेशन के थ्रू ये बॉडी से बाहर रिलीज हो जाता है, ठीक है। मैंने आपको बताया कि किस तरह से ये जो प्रोसेस है Oogenesis का वो सेल्स में किस तरह से होता है, लेकिन अब हम बात करते हैं कि ओवरी में ये एक्चुअली होता कैसे है, ठीक है। सो, जो प्राइमोडियल जर्म सेल्स होते हैं उनमें डिवीजन होती है और ऊगोनिया बनते हैं। सो, हम एक ऊगोनियम की बात करेंगे। ऊगोनियम में कौन सी डिवीजन होगी, उसमें होगी माइटोटिक डिवीजन, वो डिवाइड करेगा दो सेल्स में, उसमें बनेगा प्राइमरी oocyte, ठीक है, प्राइमरी oocyte बनेगा। एक oocyte को हम साइड रख देते हैं, मतलब एक oocyte को ले लेंगे। अब जो प्राइमरी oocyte है वो क्या करेगा, वो ग्रो करेगा और वो डिवाइड करेगा मियोसिस के थ्रू, ठीक है। जो प्राइमरी oocyte है उसके अंदर जो मियोसिस की डिवीजन में वो एंटर करेगा तो वो स्टार्टिंग में ही अरेस्ट हो जाएगा, मतलब वो प्रोफेज में जाकर ही अरेस्ट हो जाएगा, क्योंकि उसके पास वो हॉर्मोन्स नहीं है जो आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करवा सके, ठीक है।
सो क्या होता है, वहां पे वो टेम्परेरी अरेस्ट हो जाता है। इस स्टेज में जो प्राइमरी oocyte है उसके ऊपर कुछ सेल्स की लेयर होती है। मतलब क्या होता है, जो एक प्राइमरी oocyte होता है उसके ऊपर कुछ सेल्स की लेयर फॉर्म हो जाती है। उन सेल्स को हम बोलते हैं फॉलिकल सेल्स या फिर ग्रेनुलोसा सेल्स, ठीक है। वो जो ग्रेनुलोसा सेल्स होते हैं ये प्राइमरी oocyte को सराउंड कर देते हैं और उसको हम नाम देते हैं प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है। एक फीमेल की ओवरी में बहुत सारे जो ये प्राइमरी oocyte है वो स्टोर रहते हैं और हर मंथ जब उसकी ओवरी से एक एग जो है वो मैच्योर होता है, वो आगे डिवाइड करता है और वो बाहर रिलीज हो जाता है। इस प्रकार मेंस्ट्रुएशन का प्रोसेस होता है। अब जो ये प्राइमरी oocyte है इसके बाहर कुछ सेल्स ने लेयर बना ली है, उन सेल्स को हम बोल रहे हैं ग्रेनुलोसा सेल्स या फिर फॉलिकल सेल्स। जो ये फॉलिकल सेल्स है इनकी वजह से हम प्राइमरी oocyte को नाम देंगे प्राइमरी फॉलिकल, ठीक है। अब जो ये प्राइमरी फॉलिकल है ये एम्ब्रायोनिक स्टेज में है, मतलब अभी जो फीमेल है वो उसका बर्थ नहीं हुआ है, वो सेक्सुअली मैच्योर नहीं हुई है, ठीक है। अब बर्थ तक क्या है, जो ये प्राइमरी जो ये फॉलिकल्स हैं इनका नंबर जो है वो बहुत कम हो जाएगा, ये डीजेनरेट हो जाएंगे और इसमें हर मंथ एक एग रिलीज होता है, वो आगे डिवाइड करता है, फर्दर जो प्रोसेस होता है उसमें, और वो ओव्यूलेशन के थ्रू ओवरी से रिलीज हो जाता है, ठीक है। सो जब फीमेल जो प्यूबर्टी को हिट करती है तो उसमें जो ये प्राइमरी फॉलिकल्स का नंबर है ये बहुत कम हो जाता है। प्राइमरी फॉलिकल्स जो है वो बर्थ के टाइम तक क्या होता है, वो बहुत सारे सेल्स वो डीजेनरेट हो चुके होते हैं, ठीक है। सो जब प्यूबर्टी में जब फीमेल एंटर करती है तो उसकी बॉडी में sixty to eighty thousand primary follicles he ovary में रहते हैं, मतलब रह चुके होते हैं, ठीक है। सो जब वो प्यूबर्टी को हिट करती है तो क्या होता है, जो प्राइमरी फॉलिकल है उसकी जो डेवलपमेंट है वो अरेस्ट हुई थी मियोसिस वन में, वो प्रोसेस जो है आगे कंटिन्यू होता है, ठीक है। और उसमें जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल वो स्टार्ट हो जाती है। जो फर्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसको हम बोलते हैं मेनार्क, ठीक है, जो कि 12 टू 16 इयर्स ऑफ एज में स्टार्ट होती है, ठीक है। अब क्या होता है, जो प्राइमरी oocytes होते हैं उनके ऊपर जो फॉलिकल सेल्स की जो लेयर है वो क्या करेंगे, वो प्रोलिफरेट करेंगे, मतलब वो और सेल्स की फॉर्मेशन करेंगे और इस प्रकार एक और लेयर की फॉर्मेशन कर देंगे प्राइमरी oocyte के अराउंड। अब जो प्राइमरी oocyte के अराउंड जो फॉलिकल सेल्स की फॉर्मेशन हुई, मतलब जो ग्रेनुलोसा सेल्स की फॉर्मेशन हुई है, वो सेल्स क्या करेंगे, वो ग्लाइकोप्रोटीन की सिक्रेशन करेंगे और जो वो ग्लाइकोप्रोटीन है ये एक लेयर बना देगी प्राइमरी oocyte के अराउंड, जिस लेयर को हम बोल रहे हैं जोना पेल्यूसिडा, ठीक है। जो प्राइमरी oocyte है उसके अराउंड एक लेयर की फॉर्मेशन होगी जिसको नाम दिया गया है जोना पेल्यूसिडा।
मतलब ये एक नई लेयर की फॉर्मेशन हो चुकी है, न्यू थीका गेट्स जनरेटेड। अब जो प्राइमरी oocyte है उसके अराउंड ग्रेनुलोसा सेल्स की और लेयर की फॉर्मेशन हो चुकी है। इस वजह से हम उस सेल को अब बोलेंगे प्राइमरी जो फॉलिकल सेल्स था उसको नाम दे दिया गया सेकेंडरी फॉलिकल, ठीक है। अब जो सेकेंडरी फॉलिकल है इसमें क्या होगा, इसमें कई लेयर की फॉर्मेशन हो चुकी है, मतलब इसमें डबल ट्रिपल लेयर फॉर्म हो चुकी है। अब जो ये सेकेंडरी फॉलिकल है इसमें जो ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर फॉर्म हुई है उन लेयर के बीच में एक स्पेस क्रिएट होगा, एक कैविटी क्रिएट होगी, उसको नाम देंगे एंट्रम, ठीक है। वो जो कैविटी है उसको नाम दे दिया एंट्रम। ये जो एंट्रम है इसके अंदर फ्लूइड फिल होता है जिसको हम बोलते हैं हाई एलुरोनिक एसिड, ठीक है। उसकी वजह से क्या होगा, जो ये सेकेंडरी फॉलिकल है ये ट्रांसफॉर्म हो जाएगा टर्शरी फॉलिकल में, ठीक है। ये जो ये सेकेंडरी फॉलिकल था ये चेंज हो गया किसमें, ये ट्रांसफॉर्म हो गया टर्शरी फॉलिकल में। अब जो ये टर्शरी फॉलिकल है, मैंने आपको बोला कि इसमें ग्रेनुलोसा सेल्स की जो है वो कई लेयर फॉर्म हो चुकी है, ठीक है। इन लेयर्स के बीच में क्या हुआ, एक कैविटी फॉर्म हो गई। अब जो वो कैविटी है उसके अंदर एक फ्लूइड फिल है जिसको हम बोलेंगे हाई एल्यूरोनिक एसिड। अब जो ये कैविटी है इसको क्या नाम दिया गया, इसको नाम दिया गया एंट्रम, ठीक है। जो ये एक कैविटी है इस वजह से जो सेकेंडरी फॉलिकल था उसको नाम दिया गया टर्शरी फॉलिकल, वो ट्रांसफॉर्म हो गया टर्शरी फॉलिकल में। अब जो ये टर्शरी फॉलिकल है इसके पास टू लेयर ऑफ सेल्स हैं, मतलब इसके पास दो थीका है। थीका का मतलब इसके पास दो लेयर्स हैं। जो बाहर वाली लेयर है उसको बोलते हैं एक्सटर्ना और जो इनर वाली लेयर है उसको बोलेंगे इंटरना, ठीक है। अब क्या होगा, जो ये टर्शरी फॉलिकल है इसके अंदर जो प्राइमरी oocyte है वो ग्रो करेगा साइज में, ठीक है। आपको पता है जो प्राइमरी oocyte है उसके अंदर जो मियोसिस वन स्टार्ट हुआ था वो प्रोफेज वन में अरेस्ट हो गया था, ठीक है। अब क्या होगा, जब ये टर्शरी फॉलिकल के अंदर जो प्राइमरी oocyte है वो साइज में ग्रो करेगा, मतलब ये प्यूबर्टी में आ चुकी है फीमेल, अब अब ये उसके अंदर ग्रो करेगा और इसकी जो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन है वो कंप्लीट करेगा, ठीक है। अब फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होगी उससे दो अनइक्वल सेल्स की फॉर्मेशन होगी, एक पोलर बॉडी और दूसरा सेकेंडरी oocyte, ठीक है। अब क्या होगा, जो सेकेंडरी oocyte है और उसके साथ जो पोलर बॉडी की फॉर्मेशन हुई वो पोलर बॉडी जो है वो डीजेनरेट हो जाएगी और जो सेकेंडरी oocyte है ये आगे फर्दर ग्रो करेगा, ये फर्दर डिवाइड करेगा। सेकेंडरी oocyte में क्या होता है, इसके पास लार्ज अमाउंट ऑफ साइटोप्लाज्म होता है और जो ये पोलर बॉडी होती है उसके पास बहुत कम अमाउंट में साइटोप्लाज्म होता है, इसलिए ये नॉन फंक्शनल होती है। लेकिन जो सेकेंडरी oocyte है उसके पास जो ये साइटोप्लाज्म वो इनफ होता है। सो अब जो ये सेकेंडरी oocyte है इसमें मियोसिस टू डिवीजन स्टार्ट होगी, ठीक है। मियोसिस टू डिवीजन इसमें स्टार्ट हुई, लेकिन क्या हुआ, मियोसिस टू जो है वो सेकंड स्टेज में जाकर ही अरेस्ट हो गई। सेकंड स्टेज का मतलब है वो मेटाफेज टू में अरेस्ट हो गई।
और बाकी का जो प्रोसेस है वो वहाँ पे स्टॉप हो गया। अब आगे का प्रोसेस तब होगा अगर उसको एक स्पर्म हिट करता है, मतलब उसको एक स्पर्म मिलेगा तब वो एग आगे फर्टिलाइज होगा और उसके अंदर जो मियोसिस टू की डिवीजन है वो कंप्लीट होगी। अगर ऐसा नहीं होता है तो सेकेंडरी oocyte जो है वो मियोसिस टू के मेटाफेज टू स्टेज में ही ओव्यूलेशन में चला जाता है, मतलब वो बॉडी से बाहर रिलीज हो जाता है, वो फैलोपियन ट्यूब से होता हुआ मेंस्ट्रुअल प्रोसेस में बॉडी से बाहर रिलीज कर दिया जाता है। अब जो टर्शियरी फॉलिकल है वो मैच्योर हो जाएगा वो, और वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। ठीक है, टर्शियरी फॉलिकल के अंदर जो ये सेकेंडरी oocyte है वो बॉडी से बाहर ओव्यूलेशन के थ्रू रिलीज हो जाता है, ठीक है। चलिए अब डायग्राम में देखते हैं। अब क्या होता है, जो ये प्राइमरी oocyte होता है, मतलब एक प्राइमरी फॉलिकल के अंदर जो प्राइमरी oocyte है वो किस तरह से फॉर्म होता है। जिस प्रकार एक प्राइमोर्डियल जर्म सेल्स जो है वो ऊगोनियम बनाते हैं, जो ये ऊगोनियम है ये प्राइमोर्डियल फॉलिकल के अंदर होता है, मतलब जो ये ऊगोनियम है उसके बाहर कुछ सेल्स की फॉर्मेशन होती है, मतलब जो प्राइमरी oocyte है उसके बाहर लेयर ऑफ सेल्स होती है, उसको हम बोलेंगे प्राइमोर्डियल फॉलिकल, ठीक है। मतलब ये फॉलिकल सेल्स है। अब ये जो फॉलिकल सेल्स होती हैं ये प्रोलिफरेट होंगे, इसमें कुछ हार्मोन्स की जरूरत होती है, जिस प्रकार ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है और फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन है। ये क्या होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड्स जो होते हैं वो इसको रिलीज करते हैं और ये जो हार्मोन्स होते हैं ये हेल्प करते हैं प्राइमरी फॉलिकल्स को प्रोलिफरेट होने में, ठीक है। इससे क्या होता है, जो ये प्राइमरी फॉलिकल्स है ये अंदर आप देख रहे हो ये है प्राइमरी oocyte और इसके बाहर जो ये लेयर ऑफ सेल्स है इनको हम बोलेंगे प्राइमरी फॉलिकल, मतलब ये फॉलिकुलर लेयर है, ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर है। अब जो ये ग्रेनुलोसा सेल्स है ये साइज में ग्रो करेंगी और ये इस प्रकार क्या करेंगे, जो दो लेयर की फॉर्मेशन कर देंगे, मतलब पहले एक लेयर थी उसके बाद ये प्रोलिफरेट होंगे और दूसरी लेयर की फॉर्मेशन कर देंगे। एक लेयर यहाँ से होगी और दूसरी लेयर यहाँ से आ गई, मतलब ये ऐसे ऐसे सेल्स की लेयर बन गई है ऐसे, और एक लेयर जो है वो यहाँ से फॉर्म हो चुकी है, ठीक है। अब जो ये दो लेयर की फॉर्मेशन हुई इसके बीच में एक कैविटी फॉर्म हो गई, ये मैंने आपको दिखा रखा है, ये है कैविटी, ये कैविटी फॉर्म हो गई। इस कैविटी को हम बोलते हैं एंट्रम। इसके अंदर हाई एलुरोनिक एसिड होता है, ठीक है। और जो ये कैविटी है इस कैविटी की वजह से जो ये प्राइमरी फॉलिकल है इसको हमने नाम दिया सेकेंडरी फॉलिकल, मतलब इसका नाम जो है वो ट्रांसफॉर्म हो गया, प्राइमरी से सेकेंडरी स्टेज पे पहुंच गया, इसको नाम दिया सेकेंडरी फॉलिकल।
अब क्या होगा, जो मतलब एक मैच्योर सेकेंडरी फॉलिकल है उसके अंदर जो मियोसिस की जो डिवीजन थी वो कंप्लीट होगी, मियोसिस वन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब क्या होगा, जो ये जो कैविटी है, ठीक है, ये कैविटी इस तरह से बढ़ गई और इसके बाहर जो सेल्स की फॉर्मेशन है, मतलब इसमें लेयर ऑफ सेल्स है, ये यहाँ से कुछ हार्मोन्स की जरूरत होती है यहाँ पे, वो हार्मोन्स क्या करेंगे, वो इस एरिया पे हिट करेंगे और यहाँ से जो है ग्राफियन फॉलिकल जो है, मतलब जो फॉलिकुलर सेल्स है वो डीजेनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब यहाँ से ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। और इस प्रकार जो ये एग है ये ओवरी से रिलीज हो जाएगा, ठीक है। ये ओवरी है मान लो, यहाँ से एग रिलीज हुआ और वो चला गया फैलोपियन ट्यूब में। फैलोपियन ट्यूब में वो एग गया और वहां पे उसको अगर तो कोई स्पर्म मिल जाता है तो वो क्या होगा, वो फर्टिलाइज एग होगा और इस प्रकार से वो एम्ब्रियो की फॉर्मेशन करेगा और फर्दर जो है जो प्रोसेस हमने पीछे पढ़ा वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा नहीं होता है, अगर वहां पे कोई स्पर्म प्रेजेंट नहीं है तो क्या होगा, वो जो एग है वो मेंस्ट्रुएशन के थ्रू, मतलब वो मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू बॉडी से बाहर रिलीज हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार जो है ये डायग्राम में आप देख लो, ये यहाँ की जो सेल्स है वो डीजनरेट हो चुकी हैं और यहाँ पे जो ये एग था, ये एग जो है ओव्यूलेशन के थ्रू यहाँ से रिलीज हो गया है। अब ये एग जो है ये यहाँ पे चला गया है, ठीक है, ये यहाँ पे ये एग है, मतलब ये फैलोपियन ट्यूब में आ गया है। फैलोपियन ट्यूब में अगर इसको स्पर्म मिला तो ये फर्टिलाइज हो जाएगा, अगर स्पर्म नहीं मिला तो ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के थ्रू बॉडी से बाहर रिलीज हो जाएगा। अगर इसको स्पर्म मिल जाता है फैलोपियन ट्यूब में तो जो मियोसिस टू की जो डिवीजन मेटाफेज टू में अरेस्ट हुई थी वो आगे कंटिन्यू होगी, मतलब आगे जो है एक कंप्लीट फर्टिलाइज एग की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। मतलब जो मान लीजिए ये स्पर्म है, ये स्पर्म जो है एन नंबर ऑफ एन इसके पास है और एन इसके पास है, इसलिए जो फर्टिलाइज एग होगा उसके पास उसका जो क्रोमोसोम नंबर होगा वो टू एन होगा, ठीक है। एक एन यहाँ से आएगा, एक एन यहाँ से आएगा और इस प्रकार एक एम्ब्रियो की फॉर्मेशन होगी। सो, ये था Oogenesis का प्रोसेस कि किस तरह से फीमेल्स के केस में Gametogenesis का प्रोसेस परफॉर्म होता है, किस तरह से फीमेल गैमेट्स की फॉर्मेशन होती है और किन किन स्टेजेस से होकर एक मैच्योर एग की फॉर्मेशन होती है, मतलब एक ओवम की डेवलपमेंट होती है। सो, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you for watching.